गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज की क्लास में हम पढ़ेंगे सामाजिक विज्ञान में भूगोल का अध्ययन करेंगे, क्योंकि सामाजिक विज्ञान में जो इतिहास का हमारा कोर्स था वो कंप्लीट हो चुका था। तो आज से हम भूगोल को पढ़ेंगे, चैप्टर वन का अध्ययन करेंगे। चैप्टर वन का नेम है संसाधन एवं विकास। सिक्स चैप्टर आपके कंप्लीट हो चुके हैं जो इतिहास के थे। आगे आज से हम भूगोल का अध्ययन करेंगे, भूगोल के बारे में पढ़ेंगे। तो भूगोल का चैप्टर वन स्टार्ट हो रहा है जिसका नाम है संसाधन एवं विकास। तो आज हम संसाधन एवं विकास के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए पढ़ते हैं, अपनी क्लास पे चलते हैं, पढ़ते हैं संसाधन एवं विकास के बारे में। तो सबसे पहले हम क्लास में क्या करेंगे, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पढ़ते हैं, फिर उसके बाद में सीरियल से लघु उत्तरीय प्रश्न पढ़ेंगे, अति लघु उत्तरीय प्रश्न और बहुविकल्पी प्रश्न का अध्ययन करेंगे। सबसे पहले हम पढ़ेंगे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। देखिए दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में पहला प्रश्न हमारा क्या है, तो पहला प्रश्न है हमारा भूक्षरण क्या होता है। भूक्षरण मतलब सभी को पता होगा कि भूमि का क्षरण, भूमि का क्षय होना, ठीक है, विनाश होना ही भूक्षरण कहलाता है। तो हमसे पूछा गया है कि भूक्षरण क्या है। इसको अगर हम ना भी पढ़ें तो ऐसे ही हम केवल एक बार अगर देख लें, तो एक बार पढ़ लेंगे, एक बार सुन लेंगे तो हमें अच्छे से ये तैयार हो गए, हमें ये रटना नहीं होता है, ठीक है, केवल हमें समझना होता है। तो बस समझ लीजिए, एक बार केवल दिमाग से इससे सुन लीजिए तो आपको अच्छे से तैयार हो जाएगा। देखिए क्या कह रहा है, भूक्षरण क्या होता है और फिर भूक्षरण को रोकने के उपायों का हमें वर्णन करना है। तो देखिए भूक्षरण होता क्या है, पहले इसके बारे में पढ़ते हैं कि भूक्षरण होता क्या है। तो देखिए भूक्षरण क्या होता है, सबसे पहले उसके बारे में पढ़ लेते हैं। तो भूक्षरण होता है विभिन्न प्राकृतिक एवं मानवीय, ये हमारी भाषा है, वैसे हम कह सकते हैं कि भूमि का विनाश या नष्ट होना ही भूमि क्षरण कहलाता है, ठीक है, कृषि योग्य जो भूमि होती है। लेकिन इसकी भाषा में हम पढ़ेंगे जो मतलब इस तरह से किताब की भाषा है, तो किताब की भाषा में हम पढ़ लेते हैं कि भूक्षरण होता क्या है। तो हम यहाँ पे हेडिंग डाल देंगे, यहाँ हेडिंग डाल दीजिएगा, एक मिनट, यहाँ हेडिंग डाल दीजिएगा भूक्षरण, ठीक है, भूक्षरण हेडिंग डाल दीजिएगा, फिर उसके अंदर ये लिखिएगा, ठीक है। देखिए इसके अंदर लिखेंगे तो लिखेंगे कि भूक्षरण होता क्या है। सबसे पहले हम पढ़ते हैं भूक्षरण क्या होता है। तो भूक्षरण विभिन्न प्राकृतिक घटनाओं, ठीक है, विभिन्न प्राकृतिक एवं मानवीय प्रक्रियाओं के माध्यम से, विभिन्न प्राकृतिक जो क्रियाएं होती हैं और जो मानव अपनी क्रिया करते हैं, क्या करते हैं, मानव कुछ भूमि को इधर करते हैं, हटाते हैं या फिर उसे खोदते हैं, फिर उसमें लगाते हैं या कुछ इस तरह से क्रियाएं करते हैं। तो विभिन्न जो प्राकृतिक क्रियाएं तो होती हैं, जैसे पानी गिरता है तो भूमि का क्षरण हो जाता है, भूमि जो होती है उसमें गड्ढा हो जाता है किसी जगह पे, तो वो भी भूमि क्षरण के, भूक्षरण के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो विभिन्न प्राकृतिक एवं जो मानव क्रिया करते हैं, मानव मानवीय क्रियाओं, बहुत लोग मिट्टी निकाल लेते हैं उससे, ठीक है, खेतों से, तो इस तरह की मानव मानव के द्वारा भी क्रिया होती है, ठीक है। तो विभिन्न प्राकृतिक एवं मानवीय प्रक्रियाओं के माध्यम से धीरे धीरे जो कृषि योग्य जो भूमि होती है उसका विनाश हो रहा है, ठीक है, अथवा वो नष्ट हो जा रही है, ठीक है, उसका विनाश हो रहा है और वो जो कृषि योग्य जो भूमि हो, हो, होती थी वो अब क्या होती है, नष्ट होती जा रही है। कृषि योग्य भूमि जो है वो बहुत कम मात्रा में ही दिखाई पड़ रही है, बहुत मत, कम मात्रा में। वहाँ पे क्या हो गया है कि आजकल सभी जगह पे प्लाटिंग स्टार्ट हो गई है। कुछ कृषि योग्य भूमि जो थी उसमें बहुत सी जो बंजर कहते हैं भूमि, इस तरह से बंजर भूमि हो गई है, तो वो कृषि तर कृषि के योग्य नहीं है। तो इस तरह से जो कृषि के योग्य नहीं होती हैं भूमि नष्ट होती हैं, नष्ट हो जाती हैं, उसे ही हम लोग बोलते हैं क्या, भूक्षरण कहते हैं। क्या बोलते हैं, भूक्षरण कहते हैं। तो विभिन्न प्राकृतिक एवं मानवीय प्रक्रियाओं के माध्यम से धीरे धीरे कृषि योग्य भूमि का विनाश अथवा नष्ट होते जाना ही भूक्षरण कहलाता है। अब हम भूक्षरण को रोक कैसे सकते हैं, तो यहाँ पे लिखा है कि भूक्षरण के रोकने के उपायों का भी हमें वर्णन करना है। तो भूक्षरण को निम्नलिखित उपायों के द्वारा रोका जा सकता है। कई उपाय होते हैं भूक्षरण को रोकने के। सबसे पहला उपाय जो हमारा क्या है कि हम लोग जो करते हैं वनों की जो अत्यधिक कटाई करते हैं, हम लोग क्या करते हैं, वनों को काट डालते हैं। तो वनों की जो अत्यधिक कटाई है उसे हमको रोकना चाहिए और साथ ही नए वन क्षेत्रों का विकास भी करना चाहिए। मतलब जो वनों की कटाई हो रही है अत्यधिक मात्रा में, तो हमें करना चाहिए कि वनों की कटाई को हम लोग रोकें, ज़्यादा से ज़्यादा वनों को ना काटें, ठीक है। जब बहुत ही ज़रूरत पड़े तभी वनों को काटें, नहीं तो वनों को हम काटने से बचें, ठीक है। और क्या करें, हम अधिक से अधिक पेड़ लगाएं, ठीक है। जहाँ भूमि आपको खाली दिखे वहाँ पे अधिक से अधिक क्या लगाए जाएं, पेड़ लगाए जाएं। तो इस तरह से नए वन क्षेत्रों का विकास भी होगा और वनों की अत्यधिक जो कटाई होगी उसे रोकेंगे तो हमारा जो भूक्षरण की प्रक्रिया है वो रुक जाएगी, ठीक है। दूसरा उपाय क्या है, क्या कर सकते हैं, तो दूसरा उपाय ये है कि उद्योगों के अंधाधुंध विस्तार को रोकना चाहिए। उद्योगों के कारण जो उद्योग तरह तरह के लगाए जाते हैं, ठीक है, ये कहीं पे चीनी उद्योग, कहीं पे वस्त्र उद्योग, इस तरह से कई उद्योग डाले जाते हैं, सीमेंट उद्योग, इस तरह से। तो कई उद्योग डालने की वजह से वहाँ पे उद्योगों को डालने के लिए बहुत सारी जगह की आवश्यकता होती है, बहुत सारी भूमि की आवश्यकता होती है, ठीक है। तो हमें उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा उद्योगों को क्या विस्तार को भी रोकना चाहिए, ठीक है। और जो कूड़ा कचरा है, ठीक है, और उसे भी हम लोगों को क्या करना चाहिए, नियंत्रित करना चाहिए। जो उद्योगों से निकलता है कूड़ा और कचरा, उसको भी हमको क्या करना चाहिए, नियंत्रित करना चाहिए, ई वेस्ट करवा देना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से जो जो भूक्षरण हो जाएगा वो रुकने में रुक जाएगा कुछ मात्रा में। आगे देखते हैं तीसरा उपाय क्या है भूक्षरण को रोकने का। तो तीसरा उपाय है मरुस्थलीय क्षेत्रों में खेतों के चारों तरफ झाड़ियां उगाकर या फिर पेड़ लगाकर प्रवाहित हवा होने से।
प्रवाहित होने से होने वाले भू अपरदन को रोकना चाहिए। ठीक है, जो मरुस्थलीय क्षेत्र होते हैं उसमें क्या करना चाहिए, खेतों के चारों ओर हमें झाड़ियाँ उगा देनी चाहिए। क्या उगा देनी चाहिए? खेतों के चारों तरफ झाड़ियाँ उगा देनी चाहिए। और फिर उसमें उसमें क्या करना चाहिए, पेड़ लगा देनी चाहिए। और जो पेड़ लगाकर जो प्रवाहित होती हवा, ठीक है, उससे हम लोग क्या कर सकते हैं, भू अपरदन को रोक सकते हैं। भू अपरदन मीन जो भूमि हमारी कट जाती है, ठीक है, तो वही उसको हम क्या कर सकते हैं, रोक सकते हैं। तो अगला चौथा उपाय हमें क्या है, हमारा क्या है, तो चौथा उपाय है कि पहाड़ी ढलानों पर तेज प्रवाहित जल को काबू में करने के लिए पेड़ों से युक्त सीढ़ीदार खेत बनाना चाहिए। अगर पहाड़ी ढलानों पर तेज प्रवाहित जल हो, उसको काबू करने काबू करना हो, तो हमें उसको काबू करने के लिए जो पेड़ों से युक्त सीढ़ीदार जो खेत हैं उन्हें हमें क्या करना चाहिए, बनाना चाहिए। ठीक है, और पांचवा हमारा उपाय जो होगा, पांचवा उपाय हम क्या करेंगे, तो पांचवें उपाय में बाढ़ की समस्या उत्पन्न करने वाली नदियों पर हम लोगों को बांध भी बनाना चाहिए। ठीक है, जो बाढ़ जहाँ से बाढ़ उत्पन्न होती है जिन नदियों से, तो उन पर हमें क्या करना चाहिए, उन नदियों पर बांध बना देना चाहिए। अगर हम उसमें बांध बना देंगे तो हमारी जो ये भूक्षरण की प्रक्रिया होगी वो कुछ मात्रा में रुक जाएगी। तो इस तरह से ये पांच उपाय जो हैं बताए गए हैं, इन उपायों को करके हम भूक्षरण को रोक सकते हैं। आगे अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, जरा पढ़ लीजिए। अगले क्वेश्चन में बोला गया है कि संसाधन नियोजन के सोपानों की चर्चा कीजिए। भारत में संसाधन नियोजन के प्रयास को रोकने के उपाय बताइए। संसाधन नियोजन के सोपानों की चर्चा कीजिए भारत में, ठीक है, संसाधन नियोजन के प्रयास को, नियोजन को समझाना है। ठीक है, भारत में संसाधन नियोजन के प्रयास को समझाना है। तो हम पहली हेडिंग डाल देते हैं। पहली हेडिंग है हमारी संसाधन नियोजन के सोपान। ठीक है, क्या किस कारण से हम संसाधन नियोजन कर सकते हैं, तो पहली हेडिंग डाल देंगे उसमें संसाधन नियोजन के सोपान। तो देखिए संसाधन जो नियोजन का पहला सोपान है वो क्या है, तो पहला हमें क्या करना चाहिए, देश के विभिन्न जो प्रदेश हैं उसमें संसाधनों की पहचान कर उनकी तालिका बना लेनी चाहिए। सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए कि जितने भी देश में संसाधन हैं उनको हमें उन संसाधनों की पहचान कर उनकी तालिका बना लें। इसमें क्षेत्रीय सर्वेक्षण, मानचित्र बनाना और संसाधनों का गुणात्मक एवं मात्रात्मक अनुमान लगाना एवं मापन करना शामिल है। ठीक है, इस तरह से हमें सारे कार्य करने चाहिए। हमें क्षेत्रीय सर्वेक्षण भी करना चाहिए, मानचित्र चित्र भी उनका बनाना चाहिए और संसाधनों का गुणात्मक एवं मात्रात्मक अनुमान भी लगाना चाहिए एवं मापन भी कर लेना चाहिए। ये पहला संसाधन नियोजन का जो पहला उपाय। दूसरा अगर हम बात करें दूसरे पे, दूसरे में क्या है? दूसरा है संसाधन विकास योजनाएँ लागू करने के लिए उपयुक्त प्रौद्योगिकी कौशल और संस्थागत नियोजन ढांचा तैयार करना। दूसरी प्रक्रिया हम ये भी कर सकते हैं कि संसाधन विकास विकास जो योजनाएँ होती हैं उनको लागू करने के लिए हम उपयुक्त प्रौद्योगिकी कौशल और संस्थागत नियोजन ढांचा तैयार कर लें। तीसरा, संसाधन विकास योजनाओं और राष्ट्रीय विकास योजना में समन्वय स्थापित करना। हमें संसाधन विकास योजनाओं और राष्ट्रीय विकास योजना में समन्वय समन्वय भी स्थापित करना चाहिए। अगली बात करते हैं अगली हेडिंग की। तो अगली हेडिंग क्या है उसे पढ़ लेते हैं। अगली हेडिंग है हमारी भारत में संसाधन नियोजन के क्या प्रयास हैं। उन प्रयास के बारे में कर लेते हैं कि हम उन्हें भारत में संसाधन नियोजन के प्रयास कैसे कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहला जो हमारा प्रयास होगा वो हम करेंगे भारत में संसाधन नियोजन के लिए प्रथम पंचवर्षीय योजना से प्रयास करने शुरू कर दिए गए थे। मतलब भारत में जो संसाधन नियोजन के जो प्रयास किए गए हैं उसके बारे में बताना है, क्या क्या अभी तक प्रयास किए गए हैं। तो देखिए, पहला प्रयास किया गया था कि भारत में संसाधन को नियोजन करने के लिए प्रथम पंचवर्षीय योजना से प्रयास करने शुरू कर दिए गए थे। ठीक है, दूसरा, लेकिन जो प्रौद्योगिकी विकास और संस्थागत संस्थागत परिवर्तनों के बिना, लेकिन प्रौद्योगिकी विकास और संस्थागत परिवर्तनों के बिना पूर्ण विकास संभव नहीं है। इसलिए कई प्रदेश संसाधन होते हुए भी आर्थिक रूप से पिछड़े हुए हैं, जबकि कुछ प्रदेश संसाधनों की कमी के बावजूद आर्थिक रूप से विकसित हैं। ठीक है, अतः संसाधनों की उपलब्धता के साथ, ठीक है, प्रौद्योगिकी, मानव संसाधन की गुणवत्ता और ऐतिहासिक अनुभव की भी आवश्यकता है। इसलिए सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए कि संसाधनों की उपलब्धता के साथ प्रौद्योगिकी, मानव संसाधन की गुणवत्ता और ऐतिहासिक अनुभव की भी आवश्यकता हमें पड़ती है। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। देखिए, अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, हमने दो क्वेश्चन अभी पढ़ लिए जो दीर्घ उत्तरीय विस्तृत उत्तरीय प्रश्न थे। तीसरा विस्तृत उत्तरीय जो हमारा प्रश्न है उसे पढ़ लीजिए, उसमें क्या पूछा गया है। तो इसमें पूछा गया है कि भारत में पाई जाने वाली, भारत में पाई जाने वाली मृदाओं का वर्णन करना है। मतलब भारत में किस प्रकार, कितनी प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं और उनका वितरण भारत के मानचित्र में भी दर्शाना है। ठीक है, कहाँ कहाँ पे ये मृदा पाई जाती है उनको दर्शाना है। सबसे पहले हम इनका वर्णन पढ़ लेते हैं किस तरह से इनका वर्णन है और भारत के मानचित्र में तो आप लोगों को दर्शाना है। ठीक है, सबसे पहले हम इसका वर्णन कर लेते हैं कितनी प्रकार की मृदा पाई जाती हैं। तो देखिए कितनी प्रकार की मृदा पाई जाती हैं, तो एक दो तीन चार, ठीक है, पाँच छः सात, है ना।
कि छह प्रकार की मृदाएँ पाई जाती हैं, मतलब छह प्रकार की भारत में मिट्टियाँ पाई जाती हैं, ठीक है। तो हम उन छह प्रकार के बारे में पढ़ लेते हैं। तो देख देखिए पहला प्रकार हमारा क्या है, तो पहला प्रकार है जलोढ़ मृदा, ठीक है। जलोढ़ मृदा क्या है उसको हम सबसे पहले पढ़ते हैं। तो देखिए अगर जलोढ़ मृदा की बात करें तो संपूर्ण उत्तरी मैदान में इसका फैलाव है, ठीक है। सारा जो उत्तरी भाग है, उत्तरी मैदान है, वहाँ पे जलोढ़ जो मृदा है, जलोढ़ मृदा ही फैली हुई है, ठीक है। दूसरा, सिंधु नदी में, गंगा नदी में तथा ब्रह्मपुत्र नदी में भी ये विकसित है। ये मिट्टी कहाँ कहाँ पाई जाती है, तो ये मिट्टी सिंधु में, गंगा में और ब्रह्मपुत्र नदियों में भी ये मिट्टी पाई जाती है। तीसरी अगर बात करें तो रेत, सिल्ट तथा मृत्तिका के विभिन्न अनुपात इसमें पाए जाते हैं। यहाँ पे रेत भी इस मिट्टी में मिलती है, सिल्ट भी मिलती है और मृत्तिका भी मिलती है। मतलब आ, रेत इस और सिल्ट यहाँ पे क्या होती है, जलोढ़ मृदा में पाई जाती है। तीसरी चौथी अगर बात करें जलोढ़ मृदा के बारे में तो जलोढ़ मृदा जो होती है ये बहुत उपजाऊ तथा गन्ना, चावल, गेहूँ आदि फसलों के लिए ये सबसे अच्छी मृदा बोली जाती है, ठीक है। ये बहुत उपजाऊ होती है और सबसे खासकर गन्ना के लिए, चावल के लिए और गेहूं के लिए जो मृदा होती है जलोढ़ मृदा, ये सबसे अच्छी मृदा कहलाती है। तो ये हमारी थी पहली मृदा। दूसरी मृदा को पढ़ते हैं। दूसरी मृदा हमारी कौन सी है, तो दूसरी मृदा पे नंबर पे आती है हमारी काली मृदा, ठीक है। हम काली मृदा के बारे में चार पॉइंट पढ़ लेते हैं। तो सबसे पहले काली मृदा की बात करते हैं। तो काली मृदा को इसका रंग काला होता है, ठीक है, इसलिए इसे काला काली मृदा बोलते हैं। और काली मृदा को एक और नाम से बोलते हैं, तो उसको बोलते हैं रेगुर मृदा या रेगर भी बोलते हैं। यहाँ पे रेगर लिखा है, रेगुर मृदा बोला जाता है। क्या बोला जाता है, रेगुर, रेगुर मृदा, ठीक है। तो काली मृदा को हम क्या बोलते हैं, रेगुर मृदा भी बोलते हैं। दूसरी चीज, काली मृदा में कौन कौन सी खेती अच्छी के अच्छी होती है, किस तरह से, मतलब कौन सी अगर खेती करें तो अच्छी होती है, तो काली मृदा में कपास और मूंगफली की खेती के लिए ये उपयुक्त होती है। मतलब सबसे अच्छी फसल कपास और मूंगफली की होती है काली मृदा में, ठीक है। तीसरे अगर पॉइंट की बात करें तो महाराष्ट्र, सौराष्ट्र, मालवा, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के पठार में ये पाई जाती है। ये कहाँ कहाँ पाई जाती है, तो ये महाराष्ट्र में पाई जाती है, सौराष्ट्र में पाई जाती है, मालवा में पाई जाती है, मध्य प्रदेश में पाई जाती है और छत्तीसगढ़ के पहाड़ में भी ये पाई जाती है। इसमें कौन कौन से जो होते हैं, तत्व उपस्थित होते हैं। तो पहला तत्व इसमें उपस्थित होता है कैल्शियम कार्बोनेट। काली मृदा में कैल्शियम कार्बोनेट, मैग्नीशियम, पोटास और चूने जैसे ये तत्वों से परिपूर्ण मृदा होती है। ठीक है, यहाँ पे चार जो तत्व होते हैं वो मेनली जो इम्पोर्टेंट होते हैं, कौन कौन से? कैल्शियम कार्बोनेट, मैग्नीशियम, पोटास और चूना जो होता है, ये इन तत्वों से जो काली मृदा होती है हमारी वो परिपूर्ण पाई जाती है। तीसरी अगर हम मृदा की बात करें तो तीसरी मृदा को क्या बोलते हैं? तो तीसरी मृदा हमारी है लाल या पोली मृदा। इसे लाल मृदा भी बोलते हैं और इसे ही पोली मृदा भी बोलते हैं। लाल और पोली मृदा के बारे में केवल दो पॉइंट ही हैं। देखिए, क्योंकि यहाँ पे लोहे के कणों की अधिकता होती है लाल मृदा में। लाल मृदा में लोहे के कणों की अधिकता के कारण इसका रंग जो होता है वो लाल होता है और कहीं-कहीं पे इसका रंग जो होता है वो पीला भी होता है। अगर इसकी बात करें कि लाल और पोली मृदा पाई कहाँ पे जाती है, तो लाल और पोली मृदा उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य गंगा के मैदान के दक्षिणी छोर और पश्चिमी घाट में पहाड़ी पर पाई जाती है। ठीक है, तो सबसे पहले लाल और पोली मृदा की बात करें तो क्योंकि यहाँ पे लोहे की जो आयरन के जो कण होते हैं उनकी अधिकता पाई जाती है, इस कारण इस तरह से इसका जो रंग होता है वो लाल होता है और कहीं कहीं भी इसका रंग पीला भी दिखाई देता है। ठीक है, तो यहाँ पे पोली लिख गया है तो ठीक है, इसको सही कर लीजिएगा, पीली मृदा कर लीजिएगा। ठीक है, यहाँ पे सही कर लीजिएगा, इसको पीली कर लीजिएगा, पीली मृदा। ठीक है, ठीक है, अब देख लीजिए यहाँ पे उड़ीसा, ये जो लाल मृदा पाई जाती है, पीली मृदा ये पाई कहाँ पे जाती है? तो ये सबसे ज़्यादा तो उड़ीसा में पाई जाती है, फिर छत्तीसगढ़ में और मध्य गंगा के मैदान के दक्षिणी छोर और पश्चिमी घाट में ये मृदा पाई जाती है। चौथी मृदा की अगर बात करें तो चौथी मृदा हमारी है लेटेराइट मृदा। लेटेराइट मृदा की बात करें तो उच्च तापमान और अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में ये विकसित होती है। जहाँ का तापमान जो होता है उच्च होता है और जहाँ पे अधिक वर्षा होती है वहाँ पे ये जो मिट्टी होती है इस मिट्टी का विकास होता है। इस मिट्टी को हम लोग लेटेराइट मृदा कहते हैं। भारी वर्षा से अत्यधिक निक्षालन का परिणाम भी ये देती है। ठीक है, इसमें क्या होता है, जो लेटेराइट मात्रा होती है यहाँ पे ह्यूमस की मात्रा कम होती है। लेटेराइट मृदा में क्या होता है, ह्यूमस, ह्यूमस की मात्रा कम पाई जाती है। ये मृदा कहाँ कहाँ पर पाई जाती है? तो ये जो लेटेराइट मृदा होती है ये कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, उड़ीसा और असम के पहाड़ी क्षेत्रों में पाई जाती है। तो लेटा लेटेराइट मृदा की बात करें तो लेटेराइट मृदा कहाँ कहाँ पर पाई जाती है? सबसे पहले नंबर पे सबसे ज़्यादा पाई जाती है कर्नाटक में, उसके बाद केरल में, तमिलनाडु में, मध्य प्रदेश में, उड़ीसा में और असम के पहाड़ी क्षेत्रों में लेटेराइट मृदा पाई जाती है।
चलिए आगे हमारा फोर्थ पॉइंट हो गया। आगे हम फिफ्थ जो लेटेराइट मृदा के बारे में एक और कि ये जो लेटेराइट मृदा होती है ये काजू की फसल के लिए सबसे ज़्यादा उपयुक्त मानी गई है। ठीक है, मतलब जो लेटेराइट मिट्टी होती है यहाँ पे काजू सबसे अधिक मात्रा में उगाए जाते हैं, मतलब पैदा होते हैं। ठीक है, आगे जो पांचवी मिट्टी है हमारी, पांचवी मिट्टी की बात करें तो पांचवी मिट्टी है हमारी मरुस्थलीय मृदा। अगर मरुस्थलीय मृदा बात करते हैं तो ये जो मरुस्थलीय मृदा होती है इसका रंग लाल तथा भूरा होता है। कैसा होता है इसका लाल रंग? लाल और भूरा। ठीक है, ये कैसी मृदा होती है? तो ये रेतीली और लवणीय मृदा होती है। जो मरुस्थलीय मृदा होती है रेतीली और लवणीय मृदा होती है। शुष्क जलवायु उच्च तापमान के कारण जल वाष्पन की दर यहाँ पे अधिक होती है। जो मरुस्थलीय मृदा में होता है तो शुष्क जलवायु और उच्च तापमान के कारण इसमें जल वाष्पन की दर जो होती है वो अधिक होती है। मरुस्थलीय मृदा में ह्यूमस और नमी की मात्रा भी कम होती है। क्या होती है? मरुस्थलीय मृदा में ह्यूमस और नमी की मात्रा कम पाई जाती है। ठीक है, मात्रा यहाँ पे कर लीजिएगा, यहाँ पे मात्रा लिख के है। तो मरुस्थलीय मृदा में ह्यूमस और नमी की मात्रा भी कम पाई जाती है। मरुस्थलीय मृदा उचित सिंचाई प्रबंधन के द्वारा उपजाऊ बनाई जाती है। ठीक है, तो मरुस्थलीय मृदा को हम लोग क्या करते हैं, उचित उचित सिंचाई प्रबंधन के द्वारा, मतलब सिंचाई की जो प्रक्रिया है उसकी उचित व्यवस्था करके हम मरुस्थलीय मृदा को क्या कर सकते हैं, उपजाऊ बना सकते हैं। अगली मृदा की जो सबसे लास्ट मृदा है हमारी उसकी बात कर लेते हैं। तो अगली मृदा हमारी है वन मृदा। अगर हम वन मृदा के बारे में बात करें तो वन मृदा पर्वतीय क्षेत्रों में पाई जाती है। वन मृदा कहाँ पाई जाती है? तो वन मृदा पर्वतीय क्षेत्रों में पाई जाती है। गठन में पर्वतीय पर्यावरण के अनुसार इसमें बदलाव बदलाव भी हो जाता है, मतलब इसके गठन में जो पर्वतीय पर्यावरण के अनुसार इसमें बदलाव भी होता है। नदी घाटियों में मृदा दोमट तथा सिल्टदार होती है। ठीक है, नदी घाटियों में ये मिट्टी कैसी होती है? तो नदी घाटियों में ये मिट्टी दोमट होती है और सिल्टदार होती है। ठीक है, अगर बात करेंगे हिम आच्छादित क्षेत्रों में तो जो बर्फ से ढके रहते हैं उन्हें बोलते हैं हिम आच्छादित। ठीक है, तो हिम आच्छादित क्षेत्रों में जो मृदा होती है यहाँ पे इस मृदा का अधिक अपरदन भी होता है। तो जहाँ पे हिम आच्छादित क्षेत्र होते हैं वहाँ पे वन मृदा का अधिक अपरदन भी होता है। तो हमारे ये क्वेश्चन थे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो हमारे कंप्लीट होते हैं। ठीक है, हमने अभी जो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न थे वो पढ़ लिए हैं। ठीक है।
आगे हम लघु उत्तरीय प्रश्न की बात कर लेते हैं। तो देखिए लघु उत्तरीय प्रश्न की बात करें तो पहला प्रश्न हमारा क्या है उसके बारे में पढ़ लेते हैं। लघु उत्तरीय में जो पहला प्रश्न हमारा है वो है, मतलब लघु उत्तरीय में जो पहला प्रश्न है वो कौन सा है हमारा? तो पहला है पूछ कहा गया है कि खादर और बांगर में क्या अंतर है। जो खादर मृदा होती है और बांगर मृदा होती है, इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है, किस तरह की ये मिट्टियाँ होती हैं। तो सबसे पहले हम खादर की बात कर लेते हैं। देखिए खादर जो मिट्टी होती है नवीन जलोढ़ होती है। कैसी होती है? नवीन जलोढ़। और यहीं पे बांगर की बात करें तो ये प्राचीन जलोढ़ होती है, ठीक है, मतलब ये पुरानी मिट्टी होती है। जो खादर होती है नवीन जलोढ़ होती है, नई मिट्टी होती है, ठीक है। आगे बात करें तो ये जो खादर मिट्टी होती है ये अधिक बारीक होती है और रेतीली होती है। कैसी होती है? अधिक बारीक और रेतीली होती है हमारी खादर मृदा। बांगर की बात करें तो बांगर में कंकड़ पाए जाते हैं और कैल्शियम कार्बोनेट भी पाया जाता है, इसलिए हम इसे बांगर बोलते हैं, ठीक है। खादर मृदा का हम क्या कर सकते हैं, बार बार नवीकरण भी कर सकते हैं। जो खादर मृदा होती है उसका हम क्या कर सकते हैं, बार बार नवीकरण कर सकते हैं, मतलब उसको बार बार हम नई बना सकते हैं, ठीक है, उसको उपजाऊ बना सकते हैं। लेकिन जो बांगर मृदा होती है उसका हम बार बार नवीकरण नहीं कर सकते हैं। खादर मृदा की बात करें चौथे नंबर पे तो ये नदी के पास डेल्टा तथा बाढ़ बना देती है। ये नदी के पास क्या करती है, डेल्टा बना लेती है, जिससे बाढ़ आ जाती है। और बांगर मृदा की बात करें तो मांग बांगर मृदा जो होती है वो नदी से दूर ऊंचे स्तर पर निर्मित मैदानों में पाई जाती है। ये जो खादर मृदा पाई जाती है नदी के पास डेल्टा तथा बाढ़ में पाई जाती है और बनाने में ये जो खादर मृदा पाई जाती है, और जो नदी के दूर ऊंचे स्तर होते हैं निर्मित मैदानों में जो कौन पाई जाती है, वो बांगर मृदा पाई जाती है, नदी से दूर ऊंचे स्तर पर निर्मित मैदानों में पाई जाती है। अगले क्वेश्चन की अगर बात करें तो अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, जरा पढ़ लीजिए। अगले क्वेश्चन की बात करें तो इसमें पूछा गया है कि पृथ्वी सम्मेलन, पृथ्वी सम्मेलन हुआ था उन्नीस सौ बानवे, जिसे हम बोलते हैं रियो डी जेनेरो, ठीक है, ये डी जेनेरो भी कुछ लोग बोलते हैं। तो इसका ये कहाँ पे हुआ था उसके बारे में टिप्पणी लिखना है, मतलब हमको पता करना है कि जो सम्मेलन हुआ था इसमें क्या-क्या हुआ था। तो देखिए जो पृथ्वी सम्मेलन हमारा हुआ था ये उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। ये कहाँ हुआ था, ठीक है, और मतलब किस महीने में हुआ था, तो ये जो हुआ था ये जून में हुआ था उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में, ठीक है। कब हुआ था, तो ये जून में हुआ था उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में। रियो डी जेनेरो नाम था स्थान का और ये स्थान ब्राजील में पाया जाता है। तो ये जो पृथ्वी सम्मेलन 1922 था ये रियो डी जेनेरो जो ब्राजील में पाया जाता है वहाँ पे ये आयोजित हुआ था, ठीक है। और किस महीने में आयोजित हुआ था, तो जून के महीने में ये आयोजित हुआ था, ठीक है। यहाँ पे दूसरे नंबर पे इसकी बात करते हैं टिप्पणी पे, तो यहाँ पे सौ से अधिक देशों के राष्ट्राध्यक्षों ने भाग लिया था, मतलब प्रधानमंत्रियों ने, ठीक है। सौ से अधिक जो देश के राष्ट्र अध्यक्ष थे, मतलब ठीक है, वो, वो उन लोगों ने इस सम्मेलन में क्या किया था, भाग लिया था। अगली बात करें तो विश्व स्तर पर उभरते पर्यावरण संरक्षण और सामाजिक आर्थिक समस्याओं का हल ढूंढने के लिए भी ये आयोजित की गई थी, ठीक है। चौथी बात करें तो नेताओं द्वारा भूमंडलीय जलवायु परिवर्तन और जैविक विविधता के घोषणा पत्र पर भी इसके द्वारा हस्ताक्षर किया गया था। पांचवें नंबर पे बात करें तो भूमंडलीय वन सिद्धांतों पर इसके इसके इस सम्मेलन में, पृथ्वी सम्मेलन जो उन्नीस सौ बानवे को हुआ था, इस सम्मेलन में भूमंडलीय वन सिद्धांतों पर भी सहमति मिली थी। तो ये पांच जो हुए थे ए, काम, ठीक है, तो ये हुए थे पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में। तो बस यही इतना हमें पढ़ना था इस टिप्पणी में, ठीक है। आगे क्वेश्चन की बात करते हैं, अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन जरा पढ़िए क्या लिखा हुआ है। अगले क्वेश्चन में बोला गया है कि मृदा अपरदन को किस प्रकार रोका जा सकता है। तो देखिए अभी अभी हमने इसका विस्तृत उत्तरी में पढ़ा था, ठीक है, किस प्रकार से उसको लिखा, रोका जा सकता है। लिखा है कि विभिन्न उपायों को लिखिए। तो देखिए सबसे पहले नदियों पर बांध बनाकर बांध बनाकर उसके बहाव को कम करें, जिससे मृदा अपरदन रुक सकता है। दूसरी बात करें तो अधिक से अधिक हमें वृक्ष लगाना चाहिए। तीसरी बात करें तो मरुस्थलीय क्षेत्रों में कांटेदार वनस्पति लगा सकते हैं। और चौथी बात करें तो पहाड़ी क्षेत्रों में सीढ़ी नुमा खेत बना सकते हैं, उसके द्वारा भी मृदा अपरदन को रोक सकते हैं। और पांचवें नंबर की बात करें तो मरुस्थलीय क्षेत्रों के किनारों पर पेड़ लगाकर भी हम मृदा अपरदन।